हेलो एवरीवन, सो आज हमारा डे टू है। तो डे टू में हमारा क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है स्क्रीन के ऊपर। सो ये कुछ प्रोटेक्टेड एरियाज़ हैं और ये पूछते हैं कि इन एरियाज़ में ये चीज़ें देखने को मिलती हैं या नहीं। Number one is Bhitarkanika national park जो उड़ीसा में है, यहाँ पे आपको सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल देखने को मिलता है, ये बिल्कुल सही है। सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल तो है ही है यहाँ पे। यहाँ पे आपको ऑलिव रिडले टर्टल भी देखने को मिलते हैं जो कि मास नेस्टिंग करते हैं। गाहिर माथा बीच के ऊपर देखने को मिलता है उड़ीसा में, ठीक है। यहाँ पे kingfisher birds, kingfisher birds भी देखने को हमें मिलते हैं, तो this is important one, ठीक है। और ये बहुत बड़ा मैंग्रोव भी है आपका, तो पहला ऑप्शन तो आपका सही है। सेकंड है desert national park Rajasthan. Desert national park Rajasthan में आपका ग्रेट इंडियन बस्टर्ड देखने को मिलता है, ये बिल्कुल सही है। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो है एक ऐसा पक्षी जो आपका हैवीएस्ट बर्ड है, हैवीएस्ट फ्लाइंग बर्ड, मतलब इतना भारी है और ये फ्लाई भी करता है, हैवीएस्ट बर्ड फ्लाइंग, क्लियर। और इसका स्टेटस जो है वो है क्रिटिकल इंडेंजर्ड, जो आईयूसीएन स्टेटस है वो है critically endangered. This is important, ये आईयूसीएन देता है हमें डेटा, ठीक है, रेड लिस्ट वगैरह जो हम बात करते हैं। दूसरा भी सही है। तीसरा है एराविकुलम केरला में है, हुका हुलाक गिबॉन देखने को मिलता है, नहीं, हुलाक गिबॉन तो आपका नॉर्थ ईस्ट फॉरेस्ट में हमें देखने को मिलता है, not in the South India. तो ये ऑप्शन आपका गलत हो जाता है। तो मतलब पहला दूसरा ऑप्शन सही है, तो आंसर इसमें क्या बनेगा टू, क्योंकि इसमें पूछा था करेक्टली मैच आपको बताना है, तो आंसर इसमें क्या बनेगा B option, one and two is the correct answer, one and two. तो I hope आपको क्लास अच्छी लगी होगी और भी हम इसी तरीके से क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। So wait for the day three. So thank you so much.